हरियों नमोनमह जय श्रीराम वंदे मातरं आहारह फलाहारह प्रातह फलानाम सेवनम करणियं फलानामेव सेवनम प्रातह उत्तमम भवति यदि जनह रोगी अस्ति तास्मय फलाहारानाम सेवनम उत्तममस्ति प्रातह अवश्यमेव भलाहारमेव करोतु मध्याहन वेलायाम किंचित भोजनम करणियम परंतु तस्मात पुर्वं शदह अनिमारिय भावेत शदह अर्थात सलाद शाकानाम सेवनम करणियम आवश्यकम वर्थते यथा ग्रिंजनम भवति, मूलिका भवति, रक्तांगम भवति, करकटी भवति यथा रिदू अनुशारेयन यानि शाकानी उपलभ्यंते तेशाम सेवनम करणियम अपक्वानी शाकानी खादित्वायव किंचित भोजनम करणियम एवँ यदि क्रियते तरही रोगाह शनै शन षवय मेव नश्यंति भोजनमेव आउशधं वर्तते भोजण ही आउशध है यदि संम्यक रूपेण परियाप्त रूपेण उचित रूपेण भोजनस्य सेवनम क्रियते रिभोजनमेव आउशधं वर्तते भोजनम स्वल्पम responsible? सुपाच्यम भवेत रितु अनुशारेनल यानि शाकानि भवन्ति तानि क्वथितानि भवेयु। प्रथमं भोजनंतु अपक्वमेव भवेत यथा फलानि शाकानि भवन्ति तदनंतरं क्वथितं आहारं स्वीकुर्वन्तु। भोजने श्री अन्ना नाम प्रयोग आवश्यक अस्ति मध्याहने एका रोटिका भवेत परंतु रोटिका श्री अन्ना नाम चूरणस्य एव भवेत गोधुमस्य रोटिका न भवेत मुद्गदालेन सह एका रोटिका भवेत किंचित शाकम भवेत एतादेव मत्याहने उत्तमं भोजनं भवती परियाप्तं भवती नमोनम जैशेराम सर्वे भवन्तु स्वस्थाह सर्वे भवन्तु संस्कृत अग्याह जैतु संस्कृतं जैतु भारतं